Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम लोग BIOLOGY के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं और ये सभी क्वेश्चन NEET 2019 में पूछे गए हैं। तो हम लोग NEET 2019 का पेपर एग्जैक्ट QUESTION PAPER करेंगे। यही एग्जैक्ट QUESTION PAPER आया भी था 2019 में। तो हम लोग दो वीडियो कर चुके हैं, हर एक वीडियो में हम लोग टेन क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन, ये सब क्वेश्चन हो गए हैं। और अगर आप NEET एंट्रेंस एग्जाम का पेपर देने वाले हैं तो आप जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, BIOLOGY, आप ज़रूर लगभग पाँच छः बार उसको अच्छे से ज़रूर करके जाइएगा। तो वैसे मैं अपने चैनल पे 2001 से लेकर 2021 तक BIOLOGY पूरा समाप्त कर चुका हूँ और केमिस्ट्री अभी करा रहा हूँ, और जो 2018, 19, 20 ये सब ख़त्म हो गए हैं। तो इस वीडियो में हम लोग वैसे तो 19 का BIOLOGY के क्वेश्चन कर रहे हैं और इसके बाद हम लोग 19, 20 कर लेंगे। तो ये सभी क्वेश्चन आप लोग मेरे चैनल पे एक बार ज़रूर विजिट करें और सभी रिवाइज करें वीडियो। तो 20 नंबर क्वेश्चन तक हो गया है। ये देखिए 21 नंबर क्वेश्चन जो कि एवोल्यूशन से है। एवोल्यूशन से ये आपका जो एवोल्यूशन का नेचुरल सिलेक्शन वाला है तो उसी के बेस पे ये बनाया गया है। तो इसमें आप पढ़े होंगे स्टेबलाइजेशन सिलेक्शन, डिसरप्टिव और साइक्लिकल और डायरेक्शनल सिलेक्शन। तो ये सभी एनसीईआरटी में चारों दिए गए हैं और अच्छे से अगर आप करेंगे तो ये गलत नहीं होगा। तो वही चीज़ है ना, आपको इनका सभी का डिफिनीशन पता होना चाहिए कि स्टेबलाइजेशन सिलेक्शन क्या होता है। जैसे 21 नंबर क्वेश्चन देखिए और बताइए क्या चीज़ होती है। 21 नंबर क्वेश्चन ये एनसीईआरटी में दिया गया है, स्टेबलाइजेशन सिलेक्शन, डिसरप्टिव और डायरेक्शनल चेंज। तो स्टेबलाइजेशन सिलेक्शन का मतलब क्या होता है, इसमें एक से अधिक इंडिविजुअल रहते हैं और मीन कैरेक्टर वैल्यू की आवश्यकता होती है। और डायरेक्शनल चेंज में उसी हिसाब से इसमें अदर देन मीन कैरेक्टर हो जाता है और डिसरप्टिव में दो आपके एंड पॉइंट मिलते हैं। तो ये देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है, एक स्पीसीज में नवजात भार दो से पाँच केजी के बीच है। एक स्पीसीज है जो न्यूबार्न का वेट कितना है, दो से पाँच केजी बीच है, और थ्री से लेके three to three three to three point three K G औसत वजन वाले सत्तानवे परसेंट है। ये देखिए सत्तानवे परसेंट है। अब आपका एकदम पीक वैल्यू बन रहा है, सत्तानवे परसेंट नवजात जीवित रहे और ये लाइव भी हैं, जीवित भी हैं, जबकि दो से पाँच परसेंट, दो से टू पॉइंट फाइव के जी मतलब इससे कम भार वाले अथवा फोर साढ़े चार से पाँच के जी, मतलब इससे अधिक, इसके अधिक और इससे कम भी हैं। ये मीन वैल्यू है, एक मीन वैल्यू आपको मिल रही है, एक मीन वैल्यू। तो ये देखिए फोर पॉइंट फाइव के जी निन्यानवे परसेंट नवजात मर गए, तो ये भी एक्सपायर भी हो जाते हैं। यहाँ किस प्रकार की वर्ण क्रिया हो रही है, तो ये स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन शो कर रहा है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट जाएगा, एनसीईआरटी में लाइन दी गई है, आप देख भी सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन। अब ये भी क्वेश्चन वही मेंडल लॉ आप जेनेटिक्स पढ़े होंगे, principle of inheritance and variation वाला चैप्टर, तो उसमें ये क्वेश्चन आपको एकदम अच्छे से ये आपको समझ में भी आ गया। चलिए मैं यहाँ आपको बता भी देता हूँ। In antirrhinum snapdragon, antirrhinum snapdragon में एक लाल पुष्प को श्वेत पुष्प के साथ प्रजनन किया, तब एफ वन में गुलाबी पुष्प आ गया। अब जब F one hybrid F one generation में देखेंगे तो उसमें अलग कलर का आ गया। तो नेक्स्ट क्या चीज़ कह रहा है, गुलाबी प्राप्त हुए जब गुलाबी पुष्पों को स्वपर स्वपरागित किया गया। अब एफ वन को क्रॉस कराया गया कराया गया तब एफ टू में एफ टू में श्वेत व्हाइट फ्लावर्स, व्हाइट और लाल गुलाबी पुष्प प्राप्त हुए, तीनों कलर प्राप्त हुए। निम्नलिखित में गलत कथन क्या है, तो आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है। तो ये देखिए pink colour in F one is due to incomplete dominance, ये तो एकदम सही है। एफ वन क्या इनकम्प्लीट डोमिनेंस में एफ वन में पिंक कलर आ जाता है, तो ये सही है। Ratio of F two one is to four red आएगा, two is to four pink आएगा और one is to four white आएगा, ये भी सही है। और थर्ड ऑप्शन कह रहा है law of segregation does not apply in this experiment, ये जो एक्सपेरिमेंट दे रहा है इस पर कह रहा है लॉ ऑफ सेग्रीगेशन जो मेंडल्स का लॉ था इस पर अप्लाइकेबल नहीं होगा, तो ये गलत है। लॉ ऑफ सेग्रीगेशन जो ये था, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन जो लॉ था ना, ये सेग्रीगेशन क्या होता है, अलग अलग करना, पृथकीकरण जिसको बोलते हैं। तो लॉ ऑफ सेग्रीगेशन का कोई एक्सेप्शन ही नहीं है, यूनिवर्सल लॉ इसको बोलते हैं, लॉ ऑफ यूनिक करेक्टर भी बोलते हैं, तो law of purity of gamete भी बोलते हैं, law of splitting of hybrid भी बोलते हैं। तो इसका कोई एक्सेप्शन नहीं है, तो इसमें हो सकता है, इसलिए गलत है, कह रहा है लॉ ऑफ सेग्रीगेशन नहीं अप्लाई होगा, जो कि अप्लाई हो सकता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड एकदम सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, express sequence tag E S T refers to व्यक्त अनुक्रमण। ये देखिए गुंडी ई एस टी का क्या तात्पर्य है, तो E S T express sequence tag आपको बताना है कि एक्सप्रेस सीक्वेंस टैग क्या है। तो एक्सप्रेस सीक्वेंस टैग जो है ये gene expressed as R N A, तो option number fourth exact correct हो जाएगा। ये जेनेटिक्स का ही क्वेश्चन है, जब आप प्रो क्या पढ़ेंगे, जब आप प्रोजेक्ट वाला ह्यूमन प्रोजेक्ट आप पढ़ेंगे तो वहाँ पे दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा।
ये क्वेश्चन देखिए खूब अच्छा क्वेश्चन है और काफ़ी कंफ्यूजन क्वेश्चन है, काफ़ी गलत भी हुआ होगा स्टूडेंट का। कोशिकाओं को पहचानिए। ये देखिए, identify the cells whose secretion protect the lining of gastrointestinal tract from various enzyme. ये देखिए, कोशिकाओं को पहचानिए जिनके स्राव जठर आंत पथ के अन, के स्तर को कई प्रकार के एंजाइमों से सुरक्षित करते हैं। अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए स्टमक, ये आपका जो जीआईटी में सभी ये सेल्स पाए जाते हैं, goblet cell, oxyntic cell, duodenal cell और चीफ सेल, ये सब जीआईटी से संबंधित है। अब आपका गोबलेट सेल जो होती है ये क्या सिक्रेट करती है, म्यूकस और बाइकार्बोनेट सिक्रेट करती है। यहीं पे आप लिख सकते हैं M U C U S, mucus and bicarbonate secrete करती है, B I C A R bicarbonate, bicarbonate secrete करती है। अब ये, ये म्यूकस एंड बाइकार्बोनेट क्या करती है, ये जो स्टमक में एसिड होते हैं ना उनको ये प्रोटेक्ट करती है, प्रोटेक्ट करती है। क्या करती है, लुब्रिकेशन एंड प्रोटेक्शन में हेल्प करती है, क्योंकि स्टमक में लेयर होती है ना, अलग अलग लेयर होती है, म्यूकोसा लेयर होती है, सब म्यूकोसा होती है, तो उनको लेयर को मान लीजिए ये आपका कौन सा ऑक्जेंटिक सेल है, एच सी एल सिक्रेट करता है, एक्स सी एल क्या करता है, एच सी एल एक एसिड ही है ना, ये आपके लेयर को जला देती है अगर ज़्यादा मात्रा में सिक्रेट हो जाता है, तभी तो किसी किसी के अल्सर हो जाता है, पेट में बर्निंग होता है, कहते नहीं है डॉक्टर साहब मुझे बर्निंग हो रहा है, तो बर्निंग यही चीज़ होता है, एसिड का सिक्रेशन होता है अधिक मात्रा में, और ये आपके म्यूकस की जो जो आपकी ये लेयर होती है ना, ए, कौन सी लेयर, आपकी म्यूकस जो लेयर होती है, सिरोसा, सब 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 म्यूकोसा, वो जो होती है वहाँ पे कट हो जाता है और ये एच सी एल जाके वहाँ पे जलन करती है। इस हिसाब से तो म्यूकस जो आपका गोबलेट सेल होता है वो म्यूकस सिक्रेट करती है बाइकार्बोनेट, और ये प्रोटेक्शन और लुब्रिकेशन में हेल्प करती है, उस लेयर को बचाती है जलने से एच सी एल से। तो वही चीज़ है। तो ये क्वेश्चन भी कह रहा है कि आइडेंटिफाई द सेल, आइडेंटिफाई करिए whose secrete whose secrete protect the lining of gastrointestinal tract, जो जीआईटी की ट्रैक्ट की लाइनिंग है उसको सुरक्षित कौन करता है, प्रोटेक्ट कर कौन सा, कौन सी सेल करेगी, तो गोबलेट सेल ही होती है जो कि सिक्रेट करती है म्यूकस और बाइकार्बोनेट। तो option number first exact correct हो जाएगा और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये अंडाणु केंद्रक से द्वितीय ध्रुवीय पिंड कब बाहर निकलते हैं? Station of second polar body, second polar body from egg nucleus occurs. Second polar body कब बनते हैं? जब फर्टिलाइजेशन के पहले ये चीज़ क्रिया है, मियोसिस, माइटोसिस और मियोसिस जब सेकंड, सेकंड पोलर बॉडी होती है ना, आप देखे भी होंगे एनसीईआरटी में दिया गया है ये। तो ये देखिए after entry of sperm, entry of sperm after मतलब बाद में, आफ्टर ऑन बिफोर होता है, बिफोर माने पहले होता है, आफ्टर माने बाद में। स्पर्म बट बिफोर फर्टिलाइजेशन, शुक्राणु के प्रवेश के बाद लेकिन निषेचन, निषेचन से पहले, मतलब फर्टिलाइजेशन से पहले, और शुक्राणु जब एंट्री करता है उसके बाद में। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ये देखिए, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और पूछे गए हैं काफ़ी बार। Match the hominids with their correct brain size. ये आपका ब्रेन साइज दिया गया है, ये होमिनिड्स दिए गए हैं अलग अलग, होमो हैबिलिस, होमो निएंडरथलेंसिस, होमो इरेक्टस और होमो सेपियंस। अब आपकी ब्रेन कैपेसिटी दी गई है तो आपको मैच कराना है। तो होमो हैबिलिस का ब्रेन कैपेसिटी होता है 650 से लेके 800 सीसी। होमो निएंडरथले, होमो निएंडरथलेंसिस का होता है 1400 सीसी। होमो इरेक्टस का होता है 900 सीसी। होमो सेपियंस का होता है 1350 सीसी। अब आप एकदम एग्जैक्ट मैच कराइए और बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। तो आपका correct option second exact correct हो जाएगा, फर्स्ट नहीं होगा क्योंकि यहाँ फोर्थ नहीं सेकंड होगा, तो सेकंड ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, which of the following statement is not correct. अब ये आपको बताना है कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, जो कि ये अच्छे से मैंने एक्सप्लेन भी किया था और बताया भी था कि एक बार ये जब कराया नहीं था सेल वाली एकदम पूरा मैं जितना question cell the unit of life के जितने क्वेश्चन बनते हैं ऑब्जेक्टिव मैंने सब करा, करा दिए हैं, आप जाके देख सकते हैं। चलिए मैं इसको अच्छे से एक्सप्लेन भी कर देता हूँ, और एक्सप्लेन रहेगा तो वही चीज़ है कि हर चीज़ें समझ में आई जाती हैं। तो आप बताइए इसको थोड़ा आप भी सोचिए कि कौन सा इसमें आपका सही हो सकता है। तो देखिए, which of the following statement is not correct. अब कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, तो फर्स्ट देखिए, the hydrolytic enzyme of lysosomes are active under acidic pH. सही बात है, जो आपका लाइसोसोम्स होता है वो जल अपघटकीय होता है, हाइड्रोलिटिक एंजाइम होते हैं लाइसोजाइम, और ये एक्टिव होते हैं एसिडिक पीएच पे, तो सही है एसिडिक पीएच 6.8 पे। Lysosomes are membrane bound structure, ये भी सही है, लाइसोसोम्स पर मेम्ब्रेन होती है। थर्ड देखिए, lysosomes are formed by the process of packaging in the endoplasmic reticulum. ये देखिए आ, आपका जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम अंतः परजीवी जालिका में जालिका में संवेशन प्रक्रिया द्वारा बनते हैं, नहीं ये गलत है, तो ऑप्शन नंबर आपका थर्ड करेक्ट हो जाएगा। लाइसोसोम्स जो बनती हैं आपकी, ये मान लीजिए आपका न्यूक्लियस हो गया, मैं बता दे रहा हूँ ये न्यूक्लियस हो गया। अब न्यूक्लियस, ये न्यूक्लियस आपका हो गया, न्यूक्लियस से आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम अटैच होता है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ऐसे अटैच होता है, ऐसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम अटैच होता है। इसमें रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है और स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है। रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे राइबोसोम होते हैं और स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, अ, क्या नहीं होता, अ, आपके ये नहीं होते, क्या राइबोसोम नहीं होते, स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अब इससे क्या होती है, गाल्जी बॉडी आपकी बनती है, इससे ये रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से गाल्जी बॉडी से आपका लाइसोसोम्स बनता है। तो ये रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम्स जो हैं यही आपका लाइसोसोम्स बनाती हैं, लाइसोसोम्स ये वाला, तो यही चीज़ है। तो ऑप्शन नंबर इसमें ये तो कह रहा है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पैकेजिंग के समय नहीं, तो ऑप्शन नंबर थर्ड गलत है और यही ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28 देखिए, select the hormone releasing intra uterine device. Intra uterine device बताना है जो कि क्या करता है, फर्टिलाइजेशन तो हो जाता है लेकिन इम्प्लांटेशन को रोकता है। ये सब इंट्रा इंट्रा यूट्राइन डिवाइस जो होती हैं फीमेल में, ये सब इम्प्लांटेशन को रोकती हैं। तो इसमें आपको बताना है hormone releasing intra uterine device, जो कि आपकी कौन सा इसमें सही हो जाएगा। ये आपका एक दे रहा है प्रोजेस्टासर्ट दे रहा है और एल एन जी ट्वेंटी, ये दोनों हार्मोन रिलीजिंग हैं। तो option number second exact correct आप हो जाएगा और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से देख लीजिएगा। Next question, respiratory quotient value of tripalmitin. अब ये भी खूब ऐसे क्वेश्चन खूब पूछे जाते हैं, बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि ये रिस्पायरेटरी क्वेश्चन क्या होता है। एरोबिक रिस्पायरेशन जब होता है ना तो उसमें ऑक्सीजन कंज्यूम भी होते हैं और सी ओ टू रिलीज भी होता है, उसी को रिस्पायरेटरी क्वेश्चन कहते हैं। आप ये एकदम अच्छे से लिख सकते हैं रिस्पायरेटरी क्वेश्चन, एक बार तो यही डायरेक्ट दे दिया था और पूछा था कि रिस्पायरेटरी क्वेश्चन इक्वल टू क्या होता है, वॉल्यूम, वॉल्यूम ऑफ, वॉल्यूम ऑफ किसका, volume of C O two evolve, C O two carbon dioxide, E V, E V O L V E D, evolve upon क्या होता है, अपान होता है volume of oxygen consume, volume लिख लीजिए, volume of oxygen consume, O two C O N, आगे लिख लीजिए C O N S U M E D, ये पूरा फार्मूला होता है। अब इसमें आपका ये किसका बताना है, ट्राइपाल्मिटिन का बताना है। मैं एक आपको कॉन्सेप्ट बता दे रहा हूँ। अगर आपका रिस्पायरेटरी क्वेश्चन पूछता है, फैट का पूछे या फिर आपको प्रोटीन का पूछे या आपका कार्बोहाइड्रेट, इसी तीनों में से एक का पूछता है। अगर फैट का पूछेगा तो 0.7 हो जाएगा, अगर प्रोटीन का पूछेगा तो 0.9 हो जाएगा, अगर कार्बोहाइड्रेट का पूछेगा तो 1 होता है। तो ये आपका ट्राइपाल्मिटिन क्या है, ये फाइटिक एसिड है। फाइटिक एसिड इन्वॉ-, आपका इन्वॉल्व होगा रिस्पायरेशन में, फिर ये ब्रेकडाउन होता है, फिर रिस्पायरेशन चलती है इस क्रिया से, तो ये फैट होता है। तो 0.7 आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। आप ये नोट डाउन कर लीजिए, फैट का 0.7, प्रोटीन का 0.9 और कार्बोहाइड्रेट का 1 होता है।
क्वेश्चन नंबर थर्टी नंबर देखिए, Pinus seed can not germinate and establish without fungal association, this is because. Pinus के बीज कवक के सहयोग के बिना अंकुरित और स्थापित नहीं हो सके, यह यह किस कारण होता है? तो पाइनस का जो सीड है फंगल एसोसिएशन शो करता है। पाइनस का रूट से, पाइनस में रूट जो होता है ना और फंगस एसोसिएशन शो करता है, तो फंगस रूट से क्या फूड लेता है और फंगस शेल्टर प्रोवाइड करते हैं, यह सब चीज़ें कहानी चलती हैं। तो आप बताइए कैन not germinate नहीं कर सकता विदाउट फंगल एसोसिएशन, क्योंकि it has obligate association with mycorrhiza, mycorrhiza के साथ एसोसिएट करता। It is very hard seed coat, hard seed coat की वजह से। It seed contain inhibitors the prevent germination, इसकी वजह से, या एम्ब्रियो इमेच्योर की वजह से। तो बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आप अच्छे से देख के और बताइए कौन सा ऑप्शन आपका थर्टी का करेक्ट है। तो थर्टी का ऑप्शन फर्स्ट ही करेक्ट होगा, it has obligate association with mycorrhiza, तो ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और एक बार आप ज़रूर चैनल पे आप ज़रूर विजिट करें, क्योंकि आप चैनल पे विजिट करेंगे तो वहाँ फिजिक्स केमिस्ट्री BIOLOGY के काफ़ी कॉन्सेप्चुअल थ्योरी और ट्रिक के माध्यम से क्वेश्चन सॉल्व कराए गए हैं। चलिए, thank you, धन्यवाद।